बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to learning with Rizwan. आज की वीडियो के अंदर हम lecture 10 को कंटिन्यू कर रहे हैं और lecture 10 में हम आज स्टडी करेंगे about the internet, about the emails, about the websites और अबाउट the social media. तो ये बहुत ज़्यादा MCQs अब इसमें से पोर्शन में से भी आते हैं, स्पेशली Social media में से आते हैं कि फ़लाँ Social media का आ, कब फाउंड हुई और उसकी उसके फाउंडर कौन थे और उसका आजकल सीईओ कौन है। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर हम डिटेल Internet को, Email को, Websites को स्टडी करेंगे और ये बड़ी फ्रूटफुल वीडियो होगी आपके लिए और इसमें से काफ़ी ppsc के MCQs आते हैं। तो पास पेपर के MCQs भी हम देखेंगे इसी वीडियो में। चलते हैं वीडियो की तरफ। चैनल को कर दें सब्सक्राइब ताकि हमारे साथ आप करते रहें जीके की प्रेपरेशन।
जी तो स्टार्ट करते हैं पास पेपर क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, dash is a data communication system within a building, plant, campus और nearby buildings, LAN, MAN, WAN या नन ऑफ these. Next हमारे पास है connection to the internet using phone line and modem are called. कौन सा कनेक्शन होता है? Broadband, dish, digital, dial up. Answers हम देखेंगे एंड में। B C C stand for, B C C से क्या बनता है? Binary common copy, basic common copy, blind carbon copy या बिजनेस कॉमन कॉपी। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है D S L stand for, D S L से क्या बनता है? Disc super line, digital subscriber line, digital super line और डिस्क सब्सक्राइबर लाइन। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है जी फेसबुक वाज फाउंडेड इन, कब बनी थी फेसबुक? ये क्वेश्चन भी आया हुआ है ppsc के पेपर्स में। तो ये पांच क्वेश्चंस हैं, इनके आंसर हम थॉरली पढ़ के ढूंढेंगे और बहुत सारी बहुत सारी बहुत सारी और चीज़ों का भी हमें पता लगेगा। तो स्टार्टिंग फ्रॉम the network, तो Network क्या होता है जी? ऐसा सिस्टम होता है जिससे दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं और कम्युनिकेट करते हैं। समझ आ गई? सिंपल सा भाई, ढेर सारे कंप्यूटर होंगे और वो आपस में जुड़े होंगे और आपस में एक दूसरे से कोई चीज़ ना कोई चीज़ लेन देन कर रहे होंगे। ठीक है जी। फादर ऑफ नेटवर्किंग को क्या कहते हैं? रे नोर्डा कहते हैं। ये हमारे पिछले लेक्चर में भी हमने discuss किया था कि Network जो है वो फैलता है, ठीक है, फैली हुई चीज़ है, और नूर भी जो है वो भी फैली हुई चीज़ है, रेज भी जो है वो भी फैली हुई चीज़ है। तो ये इस तरह याद रखना आपने। अच्छा जी, लैन क्या है जी? लोकल एरिया Network को लैन कहते हैं, इसकी एब्रीविएशन हो गई। जब एक बिल्डिंग या करीबी बिल्डिंग या कैंपस वगैरह के अंदर होता है तो उसे हम लैन कहते हैं। इस तरह हमारा पहला क्वेश्चन पूरा होता है कि जो एक बिल्डिंग या दो तीन बिल्डिंग्स को आपस में जोड़ने के लिए कनेक्शन होता है वो लैन होता है। अगला है जी मैन, इसकी है वो जो एब्रीवेशन है stand for MAN stand for metropolitan area network. इसके अंदर ज़्यादा बिल्डिंग्स होती हैं और बात शहर तक फैली होती है। वैन जो है ये वाइड एरिया Network है, ये इवन के वर्ल्ड वाइड या कंट्री या स्टेट्स तक फैला होता है। ये थोड़ा सा आप यूँ कह लें कि इसमें ढेर सारे Network इन्वॉल्व होते हैं, यानी छोटे छोटे Network मिल के एक बड़ा Network बनाते हैं जिसे हम वैन बोलते हैं। तो ये डिफरेंट चीज़ है। सर्वर और क्लाइंट में अक्सर फ़र्क आपसे पूछ लिया जाता है। तो क्लाइंट क्या होगा, वो सादा सा छोटा सा कंप्यूटर जिसके अंदर आपके सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर को पड़े हुए हैं, और सर्वर क्या होता है, वो बड़ा कंप्यूटर होता है जो सारे कंप्यूटर से अटैच होता है और आपकी सारी की सारी जो मेन फाइल्स हैं, मेन स्टोरेज है, मेन सर्वर जो है वो उसमें प्रेजेंट होता है। मिसाल के तौर पर आपने एक सॉफ्टवेयर किया है तो अब आपको 20 कंप्यूटर बैंक के अंदर पड़े हैं तो 20 के 20 कंप्यूटर के अंदर वो डाटा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने रख लिया अपना सर्वर, तो सर्वर के अंदर वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया तो सारे कंप्यूटर्स के अंदर वो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली चलेगा। तो वो जो एक कंप्यूटर जो सेंटर में पड़ा है Network के, उसको हम बोलते हैं सर्वर। तो जो हमारी Websites होती हैं, Internet पे डाटा होता है, ये सारा का सारा कहाँ स्टोर होता है, ये सर्वर्स में स्टोर होता है। आगे आ जाती है लैन। आ, ये उसकी देख लें कि ये एक बैंक के में मिसाल के तौर पर दो प्रिंटर हैं और ये सर्वर है और ये कंप्यूटर्स क्लाइंट्स हैं, ठीक है। तो ये वाले बंदे ने जो अगर प्रिंट निकालना है तो ये प्रिंट निकालने के लिए सर्वर को क्या कहेगा, सर्वर इस प्रिंटर से निकाल देगा। तो इसको भी चाहिए होगा तो इसके लिए अलहदा प्रिंटर नहीं है, ये कनेक्ट हुए हुए हैं किससे, लैन लोकल एरिया Network से। तो एक प्रिंटर से दस बारह बीस बंदे जो हैं वो प्रिंट निकाल सकते हैं। अगर हम वैन की तरफ जाते हैं तो मैन की तरफ जाते हैं तो ये थोड़ा सा फैला होता है, इसके अंदर सब ऑफिस होते हैं, यानी कि ये पूरा यूज़र बेस्ड पे चला जाता है, ठीक है। इसमें होम यूज़र्स भी आ जाते हैं, ऑफिस भी आ जाते हैं, सब ऑफिस आ जाते हैं, ये थोड़ा सिटी लेवल पे आ जाता है। दूसरा जो है वैन, ये पुरानी पिक्चर है, आपने इसके अंदर सैटेलाइट में कंफ्यूज नहीं होना, सैटेलाइट वाला निज़ाम अब Internet के लिए नहीं है, Internet अब थोड़ा जदीद हो गया। तो बहरहाल ये एक सर्वर है, यहाँ पे एक सर्वर है, यहाँ पे ये सर्वर है, ये तीन अलग अलग जगह पे नेटवर्क्स हैं। इन नेटवर्क्स को जोड़ने के लिए जो Network है वो है वाइड एरिया Network. अच्छा जी, Internet क्या होता है, यहाँ तक समझ आ गई लैन मैन वैन, ठीक है। अब Internet क्या होता है, large network around the world, ठीक है, जो एक फैला हुआ Network है पूरी दुनिया के अंदर, आ, उसको हम क्या बोलते हैं, Internet. ये सबसे बड़ा है। आ, ये क्या करता है, स्मॉलर Network को जो है वो जोड़ता है। कह सकते हैं कि Internet एक वैन है, यानी कि वाइड एरिया Network है। अच्छा, allow the computer to exchange the information, इसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो अब अमेरिका के गूगल के हेडक्वार्टर या यूट्यूब के हेडक्वार्टर में कहीं ना कहीं किसी हार्ड डिस्क के अंदर सेव होगी और उधर से आप ले रहे हैं इन्फॉर्मेशन। तो ये एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन क्या होता है जी, Internet के ज़रिए क्या हो जाता है। Internet का फादर कौन है, विंट सेर्फ, पीछे भी पढ़ा चुका हूँ। Internet में भी I N T है और विंट में भी I N T है, ठीक है, और C E for cafe, internet cafe, तो ये विंट कैफ़े इस तरह याद करना है। डब्ल्यू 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 डेवलप किया था, किसने किया था, टिम बर्नर्स ली ने, इसको भी देख लीजिएगा। हाँ जी, टेलीफोन डायल अप मोडेम, इसके अंदर क्या होता है, टेलीफोन की वायर होती है,
ठीक है, टेलीफोन की वायर होती है जो वो जो लोहे वो होती थी मोटी सी, ठीक है, और जब पीटीसीएल वाली होती थी, ठीक है, आपको पीटीसीएल वाली तारें थोड़ी सी डिफरेंट आ रही हैं। तो उसके लिए जो Network इस्तेमाल होता था उसे डायल अप मोडेम कहते थे। होता क्या था जी, आपका Internet से आता था आईएसपी के पास, ठीक है, आईएसपी क्या होती है, Internet सर्विस प्रोवाइडर, जो आपको Internet की सर्विस दे रही है। उसके बाद ये इलेक्ट्रिक सिग्नल के ज़रिए वायर से गुजरती हुई आपके कंप्यूटर में आ जाती थी। ये तरीका था डायल अप मोडेम्स का। फिर आ गया डीएसएल, डिजिटल सब्सक्राइब लाइन, ठीक है, ये हमारा एक mcqs भी हो गया, डिजिटल सब्सक्राइब लाइन, ठीक है, ये डीएसएल से क्या बनता है। अच्छा, अब उसकी वो उस उसमें क्या होता है जी, ब्रॉडबैंड होती है, वो एक्सटर्नल मोडेम को जाती है, एक्सटर्नल मोडेम से यूज़ होते हैं। अच्छा, डीएसएल के अंदर ब्रॉडबैंड और एक्सटर्नल मोडेम यूज़ होते हैं। इसका तरीका क्या है, Internet आएगा आईएसपी के पास, आईएसपी फ़ोन लाइन के ज़रिए कनेक्ट करेगा डीएसएल के साथ, और डीएसएल वायर या वायरलेस के ज़रिए आपके कंप्यूटर में आ जाएगी। इसमें आपकी जो पीटीसीएल वाली ब्रॉडबैंड है वो उस तरह की आ जाती है, इसे डीएसएल कहते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है केबल टीवी। आपको पता है कि केबल टीवीज़ के ज़रिए भी आ रहा है, तो इसमें भी इलेक्ट्रिक सिग्नल इस्तेमाल होते हैं, इसमें फ़ोन लाइन नहीं होती, केबल वायर इस्तेमाल होती है। नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है सेलुलर Network. इसके अंदर ये होता है कि ये जितनी भी मूव करी थी इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के बेस पे मूव करी थी, इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के। यहाँ पर जो Internet मूव करता है उसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी आ जाती है, क्योंकि सेलुलर है, तो जिस तरह जोंग वगैरह किसके खंभों से आपको Internet मिल रहा है या टेलीनॉर के खंभों से Internet मिल रहा है, वो बेसिकली सेलुलर Network है। तो ये चार तरीकों से आप कंप्यूटर लगा सकते हैं। ये वाला जो डायल अप वाला है ना, ये ख़त्म हो गया, इसका आजकल तसव्वुर भी नहीं है। आ, ये तीन जो हैं ये अब आजकल चल रहे हैं और बहुत तेज़ी से आ, जो है वो एब्जॉर्ब हो रहे हैं सर इन्वायरमेंट्स के अंदर। अच्छा जी, Internet कैसे काम करता है? तो भाई ये पुराने तरीके हैं, पुरानी बातें हैं, जिस तरह होता था कि सैटेलाइट के ज़रिए आपका Internet वगैरह जाता था, नहीं, अब जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट माहौल है। अब जो है वो ऑप्टिकल फाइबर टेक्निक का इस्तेमाल किया जा रहा है और उसकी वजह से बर आज़मों में से मोटी मोटी तारें गुजार के जो है वो कनेक्ट किया हुआ है पूरे के पूरे वर्ल्ड को Internet ने, ठीक है। इस ये जितना भी डाटा आता है आपके पास ये वायर्स के ज़रिए होके आता है, इसमें कोई सैटेलाइट का इन्वॉल्व नहीं है, क्योंकि सैटेलाइट से बहुत स्लो स्पीड हो रही थी, ये वाला थोड़ी सी फास्ट हो जाती है। ये मैंने एक पिक्टोरियल सी डायग्राम बनाई है, थोड़ी सी इसको ज़रा समझ लें कि कंप्यूटर डिवाइस आपकी है, आपने मैसेज भेजा मोडेम को, मोडेम को कहा कि मुझे फ़लाँ website पे जाना है, यूट्यूब learning with rizwan पे जाना है, तो उसने कहा अच्छा मैं पता करके आता हूँ। वो आईपी एड्रेस के पास गया, उधर से आपका आईपी एड्रेस लिया, ठीक है, मेरा एड्रेस लिया, डीएनएस लिया, यूट्यूब का डोमेन नेमिंग सिस्टम होता है, ठीक है, डीएनएस, तो वहाँ से नेम सिस्टम पकड़ के डीएसएल ने पकड़ लिया कि हाँ भाई मुझे मिल गया पता, तो वो पता लेके पहुँच गया किधर, Internet सर्विस प्रोवाइडर के पास। Internet सर्विस प्रोवाइडर से एक लंबी सी तार गई ओशन के अंदर, और यानी ओशन यानी कि बहर समंदर वगैरह से गुजर कर वो यूट्यूब के सर्वर में पड़ गई जहाँ पे वो वीडियो मेरी पड़ी हुई है। तो वहाँ पर एसएसडी सर्वर होगा और वो कहेगा अच्छा आपको ये वीडियो चाहिए, हम अभी देते हैं। तो फिर ये वापस यहाँ से ये दोबारा आ जाएगी आईएसपी के पास और दोबारा जो है वो मोडेम डीएसएल के पास और मेरे कंप्यूटर के पास। अच्छा, अब ये वापस कैसे जाती है? उस वापस जाने के लिए कुछ बाइनरी कोड्स की शक्ल में जाती है, कुछ प्रोटोकॉल यानी रूल्स हैं।
अब प्रोटोकॉल का लफ्ज़ जब भी आए ना तो आप समझ लेना बाइनरी डिजिट्स के रूल्स हैं, जिन रूल्स के ज़रिए डाटा जो है वो वहाँ से यहाँ मेरे पास आएगा, यूट्यूब के दफ्तर से ये मेरे कंप्यूटर के अंदर आएगा। तो इसको हम यूँ समझ लें कि एस एस डी कंप्यूटर में आपका सर्वर पड़ा है, तो जिन रूल्स के तहत ये डाटा ट्रांसफ़र करेगा इधर से उधर तक, उन रूल्स को हम बोलते हैं प्रोटोकॉल्स। इसके डिफरेंट प्रोटोकॉल्स हैं, हम आगे discuss करने लगे हैं। अच्छा जी, ये वायर ओशंस के ज़रिए हमें I S P तक पहुंचा रही है, Internet सर्विस प्रोवाइडर तक पहुंचा रही है, उसका नाम क्या है जी? सबमरीन केबल ऑप्टिकल फाइबर। इसको मेंटेन कौन करता है? गूगल, वेरिजॉन, ऑरेंज, एटी और ए टी एन टी, ये कंपनीज़ का नाम है, गूगल, वेरिजॉन, ऑरेंज और ए टी टी। अच्छा जी, नेक्स्ट क्या है? ये जो नेमिंग सिस्टम होता है, ये जो नेम्स देता है Internet के, ये कौन देता है जी? Internet corporation for assigned name and numbers, ठीक है। तो ये एक कंपनी है जो आपकी डोमेन सिस्टम यानी डोमेन्स के नाम देती है। तो ये हो गया सिंपल सा आपका Internet का, मेरे ख्याल से इसमें मुश्किल नहीं है। अब ये जो मैंने प्रोटोकॉल्स बताए कि ये डाटा जो है ये खास रूल्स के ज़रिए आता है, उन रूल्स को हम बोलते हैं प्रोटोकॉल्स। तो ये मुख्तलिफ डाटा मुख्तलिफ प्रोटोकॉल से आता है, जिसमें टी सी पी का मतलब है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और I P का मतलब है Internet प्रोटोकॉल। ये किसने इन्वेंट किया था टी सी पी? रॉबर्ट ई कहन ने और विंट सर्फ ने, यही हमने पीछे पढ़ चुके हैं। अच्छा जी, एच टी पी पी से क्या बनता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ये डब्ल्यू डब्ल्यू की जितनी Websites होती हैं एच टी टी पी के प्रोटोकॉल के ज़रिए आती हैं। आर टी पी क्या होता है? रियल टाइम ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल। ये लाइव वीडियो जो आपकी सुन रहे होते हैं या फेसबुक पे आ रही है, इंस्टा पे आ रही है, उसके लिए जो प्रोटोकॉल है वो है R T P, real time transport protocol. अच्छा, डी एन एस क्या है? डोमेन नेमिंग सिस्टम। ये आपके I P address को नेम के अंदर ट्रांसलेट करता है या नेम को I P address में ट्रांसलेट करता है, यानी वाइस वर्सा है, ठीक है। तो डी एन एस ये हो गया। एफ टी पी क्या है? फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। जो आप फाइल्स भेजते हैं तो वो एफ टी पी प्रोटोकॉल्स के ज़रिए जाती हैं। I R C है Internet रिले चैट, चैटिंग के यानी व्हाट्सएप वगैरह वाली चैटिंग है, इसके लिए Internet रिले चैट का प्रोटोकॉल होता है। I M A P internet manage access protocol, ये भी Email के लिए। S M T P simple mail transfer protocol, ये भी Email ही के लिए है। इसमें से भी दो तीन MCQs मैंने पास पेपर में पढ़े हुए हैं कि एफ टी पी से क्या बनता है, एस एम टी पी किस प्रोटोकॉल के लिए यूज़ होती है, किस चीज़ के लिए यूज़ होती है, Email के लिए यूज़ होती है। एच टी टी पी तो का तो बहुत बार क्वेश्चन मैंने पढ़ा है कि एच टी टी पी से क्या बनता है और ये कौन सी चीज़ों को मूव कराती है, तो इसको थोड़ा नज़र में रखिएगा। वेब ब्राउज़र्स क्या होते हैं? वो सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपको website को असेस करने में मदद करते हैं। ये कुछ मशहूर ज़माना सॉफ्टवेयर्स के नाम हैं, याद कर लें। काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं कि ये फ़लाँ जो है इनमें से कौन सा ब्राउज़र नहीं है या फ़लाँ जो है इनमें से कौन सा ब्राउज़र है, इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी आते हैं। Mozilla Firefox, Chrome, Google Chrome, Chrome Chrome लिखा हुआ है, इसको गूगल क्रोम कर लीजिएगा, यूसी, सफारी और ओपरा, ये पांच मैंने लिखे हैं, और भी हैं मगर ये इंपॉर्टेंट है, इन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं। ये हमारे पास गूगल क्रोम है और गूगल क्रोम को आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास
इस तरह से इसकी इंटरफेस होती है। अब किस तरह से इंटरफेस होती है ज़रा उसको आप देख लें गौर से। सबसे ऊपर जो चीज़ है ये एड्रेस बार, जहाँ पर हम W W U R L लिखेंगे, जहाँ पर यू आर एल यानी एड्रेस लिखा जाता है उस जगह को एड्रेस बार कहते हैं। उसके साथ एक रिफ़्रेश बटन है। एड्रेस बार को एडिट करने के लिए कंट्रोल प्लस एल का शॉर्टकट की है, रिफ़्रेश के लिए एफ फाइव का शॉर्टकट की है। इसके बाद पिछले पेज पे जाने के लिए, अगले पेज पे जाने के लिए, अगले पेज पे जाने के लिए है फॉरवर्ड, और पिछले पेज पे जाने के लिए रिवर्स, आगे जाना तो एल्ट प्लस राइट, पीछे जाना है तो alt plus left. New tab button खोलना है तो कंट्रोल प्लस टी, बुक मार्क करना है तो कंट्रोल प्लस डी। ये जो प्लस का निशान आ रहा है इस पर क्लिक करते हैं तो नया टैब खुल जाता है, और यहाँ पर ये अदर बुक मार्क में यहाँ पे भी ऑप्शन आता है बुक मार्क का कंट्रोल डी। एक्सटेंशंस होती हैं, ये आपको नज़र आ रही हैं एक्सटेंशंस, ये एक्सटेंशन होती हैं जो आपके क्रोम को हेल्प करती हैं। और ये जितनी आपको फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब, हॉटमेल, जूम, ये आपको जितनी भी चीज़ें नज़र आ रही हैं ये सारी मेरी बुक मार्क्स हैं। तो यहाँ पर बुक मार्क ये होता है कि आपको गूगल पे बार बार website सर्च करके दोबारा ना जाना पड़े। आप इधर सिंपल मैं इधर क्लिक करूँ तो ये आ, मेरी जो है ये खोल लेगा जो मुझे चाहिए, मैप का है, ये यूट्यूब का है, तो बुक मार्क इसका होता है, ठीक है। तो ये कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं, इसकी याद रखिएगा with shortcut keys. Website related terms हम देख लेते हैं। डब्ल्यू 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 क्या है? ये तमाम वेब पेजेस के मजमुए का नाम है जो पूरी दुनिया इस्तेमाल कर रही है। डब्ल्यू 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 तमाम Websites के मजमुए का नाम है, world wide web. Web pages क्या हैं? किसी website के एक पेज को वेब पेज कहते हैं और ज़्यादा को वेब पेजेस कह देंगे। और जो डॉक्यूमेंट्स होंगे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर, उस डॉक्यूमेंट्स में ज़ाहिर बात है तस्वीरें भी होंगी, टेक्स्ट भी होगा, ऑडियो भी होगी, वीडियो भी होगी, लिंक्स होंगे किसी दूसरे पेज के। तो इस तरह की चीज़ें जो आपकी website पे जो पेज पड़े हैं उसे हम क्या कहेंगे, ये वेब वेब पेजेस हैं। और website क्या होता है जी? ढेर सारे या कुछ आप कह लें कि पंद्रह, बीस, सौ, दो सौ, तीन सौ पेजेस अगर आपके पास हैं और आपने उसको एक ही समोया हुआ है एरिया के अंदर, तो उसको बना देगा website. और website के पहले पेज को क्या बोलते हैं? होम पेज बोलते हैं। पहले पेज को क्या बोलते हैं? होम पेज बोलते हैं। तो ये याद रखिएगा, ये याद रखने वाली बात है, ठीक है जी। और हाइपर लिंक क्या होता है? अगर आपके वेब पेज पर कोई लिंक है जिसको क्लिक करके आप किसी और पेज पे चले जाएंगे उसको हाइपर लिंक बोलते हैं। सिंपल, अगर आपने किसी जगह पे क्लिक किया और नया पेज खुल गया और वो आप उधर से आगे चले गए तो इसको बोलते हैं ये क्या है, हाइपर लिंक, ठीक है। फर्स्ट website जो रजिस्टर्ड हुई थी उसका नाम है सिम्बॉलिक्स डॉट कॉम, ये क्वेश्चन आ सकता है। अ, सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली Websites कौन सी हैं? गूगल है, दूसरे नंबर पे यूट्यूब है, तीसरे पे फेसबुक है, चौथे पे विकीपीडिया, मशहूर मशहूर बता रहा हूँ। यू आर एल से क्या बनता है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ये क्या होता है जी?
अच्छा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर ये क्या होता है जी? Address of web pages. Web pages के जितने भी एड्रेस हैं उसके लिए ख़ास किस्म का यूआरएल होता है, जिसमें डब्ल्यू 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 डॉट फलां डॉट कॉम आगे स्लैश पे फलां लफ्ज़, तो इस तरह करके ये होता है। Search Engine क्या होता है जी? Search Engine उसी वेब पेज को फाइंड करने के लिए एक तरीका है या एक औजार है जिसके ज़रिए हम वेब पेज को तलाश कर सकते हैं। जिस तरह सबसे मशहूर जो गूगल सर्च है, Search Engine है, उसमें गूगल है, दूसरे नंबर पे बिंग है, तीसरे नंबर पे है याहू। ठीक है जी, ये रैंकिंग है। सबसे पहले जो है वो आई थी अली वेब, उसके बाद आई थी याहू, उसके बाद आई थी वेब क्रॉलर, उसके बाद आई थी अल्टा विस्टा, उसके बाद आई थी आस्क, उसके बाद आई थी गूगल, उसके बाद आई थी एम एस एन। ये याद रखिएगा, अली वेब सबसे पहले है, फिर याहू है, फिर वेब क्रॉलर है, फिर अल्टा विस्टा है, फिर आस्क है, फिर गूगल है, फिर ये मतलब कि सबसे पहले कौन सी आई थी, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, देख लें गूगल एंड पे आई और कितनी छा गई है। नेक्स्ट हमारे पास है जी Email क्या होती है। Email ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Email क्या होती है। An electronic way of sending and receiving email, यानी कि एक तरीका है जिसके ज़रिए आप बर्क रफ्तार की स्पीड से जो है वो आप Email भेज भी सकते हैं और मेल ले भी सकते हैं, यानी कोई ख़त व किताबत। तो Email का अकाउंट जो होता है वो क्या होता है, जिसके अंदर आपकी सारी ईमेल्स होती हैं, मेल बॉक्स जिसके अंदर सारी ईमेल्स पड़ी हैं उसको हम क्या बोलते हैं, Email अकाउंट। Email एड्रेस क्या होता है, वो आईडी होती है जो Email आईडी प्रोवाइडर हमें प्रोवाइड करता है और वो हमारे लिए यूनिक होती है। Email आईडी के अंदर दो चीज़ें होती हैं, ये जो आपको ब्लू में नज़र आ रही है यूज़र नेम होता है और जो आपको रेड में नज़र आ रही है ये हॉटमेल डॉट कॉम, ये डोमेन नेम होता है, ठीक है, डोमेन नेम। अच्छा जी, पासवर्ड क्या होता है जी? Secret combination of letter symbols, जिसके ज़रिए आप कंप्यूटर आपका कोई इस्तेमाल ना कर सके या आपकी आईडी कोई ना खोल सके। फेमस Email प्रोवाइडर कौन है जी? गूगल की जीमेल है, याहू की याहू ही है और माइक्रोसॉफ्ट की हॉटमेल है, ठीक है, याद रखिएगा माइक्रोसॉफ्ट की हॉटमेल है, सबीर भाटिया ने बनाई थी। अच्छा जी, फादर ऑफ Email कौन है जी? Ray Tomlinson. Founder of Hotmail कौन है? सबीर भाटिया, ये मैं पहले बता चुका हूँ। फाउंडर ऑफ जीमेल कौन है? Paul Buchheit. Founder of Yahoo mail कौन है? Jerry Yang and David Filo. कब पहली मेल भेजी गई? The first mail was sent by Ray Tomlinson, ये देखें इसी बंदे का नाम है। uh, इसने किसको भेजी थी? uh, अपने आप ही को भेजी थी 1971 में, ये याद रखिएगा डेट इंपॉर्टेंट है। The test message, message were entirely forgettable, most likely the first message was, ये उसने क्वर्टी ऑफ जो है ना वो टाइप किया था या इसके ऊपर, ये उसने खुद बताया था, ठीक है। जो पहला मैसेज था ना वो कुछ इस तरह का था, क्वर्टी ऑफ, यानी ट्राई मारने के लिए उसने Email की थी तो कोई ख़ास बात उसमें लिखी नहीं थी और अपने आप को ही सेंड की थी। अच्छा, मोस्ट यूज्ड Email सर्विस जो है वो कौन सी है? पहले नंबर पे गूगल है, तीसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे आउटलुक है और तीसरे नंबर पे याहू है। हॉटमेल आउटलुक एक ही चीज़ है, इसमें परेशान नहीं होना आप लोगों ने। अच्छा जी, Email के अंदर कुछ ऑप्शंस होते हैं, इनको इंपॉर्टेंट समझ लीजिए। टू आ, क्या है, email ऑफ रिसीवर, वहाँ पे आप जिस बंदे को भेज रहे हो उसकी email आईडी लिखेंगे। सीसी को होता है कार्बन कॉपी होता है, इसके ज़रिए आप ढेर सारे बंदों को भेज सकते हो email, और जिनको भेज रहे होगे उनको पता होगा कि किन किन को ये email गई है। यानी कि सीसी पे अगर आप email डालोगे तो अगले बंदे जितने बंदों को सेंड करोगे सबको पता होगा कि ये किस किस को मेल गई है। बीसीसी क्या होता है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी, इसमें आप भेजते हो तो बहुत सारे लोगों को, बट उन ये नहीं देख सकता अगला बंदा कि ये किस किस को भेजेगी। मिसाल के तौर पे मैंने सौ बंदों को भेजी है तो जिस बंदे को मैंने email गई है उसको नहीं पता कि वो दूसरे निन्यानवे बंदे कौन है। तो ये बीसीसी में ब्लाइंड कार्बन कॉपी होती है, इसमें अगले बंदे को नहीं पता होता किन किन को मेल गई है। और सीसी में क्या होता है, सबको पता होता है कि किस किस को मेल गई हुई है, यानी वो अटैच हो जाते हैं। अच्छा जी, सब्जेक्ट होता है सबसे पहले, उसको हेडिंग और टाइटल कहते हैं उसमें, और अटैचमेंट में आप क्या कर सकते हैं, कोई पिक्चर डॉक्यूमेंट अटैच कर सकते हैं। शॉर्टकट की है जी, कंट्रोल एन दबाओगे तो नई मेल ओपन हो जाती है। इन बॉक्स वो खाता होता है जिसके अंदर आपकी सारी आने वाली email होती है। सेंट बॉक्स वो होता है जिसके अंदर जाने वाली ईमेल्स होती हैं। ट्रैश वो होता है जिसके अंदर डिलीटेड ईमेल्स होती हैं। ड्राफ्ट क्या होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ड्राफ्ट क्या होता है जिसमें अनसेंड ईमेल्स होते हैं, यानी कि आपने मिसाल के तौर पे email सेंड करने लगे थे तो वो सेव तो हो रही थी साथ साथ, तो बत्ती चली गई, तो अब वो email आपको ड्राफ्ट्स में मिल जाएगी। या किसी ने बुला लिया, आप चले गए, दोबारा आए तो कंप्यूटर ऑफ हुआ, तो ऑन किया तो पता लगा कि वो तो मेरी जो email लिखी थी वो कहाँ गई, तो वो ड्राफ्ट्स में पड़ी होगी। यानी इनकम्प्लीट ईमेल्स या अनसेंड ईमेल्स जो होती हैं वो ड्राफ्ट्स में आती हैं। जंक क्या होता है जी, जंक यूँ समझ लें कि आपको मशहूरी के लिए ना, अपनी मशहूरी के लिए लोग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। फॉर एग्जांपल आप एक ब्रांड पे गए हैं और वहाँ पे ब्रांड में जाके आपने अपना email आईडी दे दिया, अब वो email आईडी उनके पास चला गया, वो आपको धड़ाधड़ मैसेज करी जाएंगे, हमारी ट्वेंटी परसेंट से <coughs> सेल लग गई है, फिफ्टी परसेंट सेल लग गई है। तो ये जंक होता है। स्पैम ये होता है कि वो <clears throat> इनअप्रोप्रिएट मैसेज होते हैं जो ज़्यादा लोगों को भेजे जाएँ, ठीक है। आ, मिसाल के तौर पर <clears throat> इकट्ठे मैसेज भेज दिए ज़्यादा लोगों को, तो उसको कहेंगे स्पैम। तो ये जंक और स्पैम फोल्डर्स होते हैं, ये अलहदा होते हैं और इसको आ, खाते में वो वहाँ पे जो है ये फजूल फजूलियात किस्म की जो मेल्स होती हैं उधर जाती हैं। नेक्स्ट है जी स्कैम और फिशिंग क्या होता है, यानी कि वो ये होता है कि आप किसी को फ़ोन करके या किसी को email भेज के कुछ ऐसे क्लिक्स करवा लो जिससे आप उसकी पासवर्ड या उसके क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन लेके फिर उसको पैसे मिसयूज़ करो, तो स्कैम इसे बोलते हैं, स्कैम या फिशिंग। फिशिंग का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा आता है एग्जाम में। अच्छा जी, रिप्लाई से क्या होता है, रिप्लाई से आप किसी मैसेज की रिप्लाई करते हो। फॉरवर्ड से क्या होता है, सेम email आप किसी को आगे भेज देते हो, ठीक है। आ, ये आ गया आपका टॉपिक। इसके बाद आ जाता है Social media इंपॉर्टेंट कंपनीज़ है, तो इसमें फेसबुक का है मार्क जुकरबर्ग। फेसबुक कब बनी, चार फरवरी 2004 में। इसका हेड क्वार्टर कहाँ है, मेनलो पार्क, कैलिफोर्निया यूएस के अंदर। फाउंडर कौन है, मार्क जुकरबर्ग ही है। गूगल का सीईओ आजकल कौन चल रहा है जी, सुंदर पिचाई। और ये देखिएगा ये उतर ना गया, सीईओ जो है ये चेंज होते रहते हैं। तो मेरे ख्याल सुंदर पिचाई है अभी भी, और इंडियन है ये और इम्पोर्टेंट है इस लिहाज से कि ये साउथ एशियन है तो इम्पोर्टेंट है। अच्छा जी, चार सितंबर को बनी थी ये, चार फरवरी को बनी है, ये चार सितंबर को बनी थी 1998 में गूगल। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया में। और फाउंडर आपको मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि लैरी पेज और सर्जी ब्रिन है। अच्छा, यूट्यूब की सीईओ इस टाइम सुजान वोज्किकी है और ये चौदह फरवरी को बनी थी। बहुत आसान है याद करना, देखें चार फरवरी फेसबुक है और यूट्यूब चौदह फरवरी को है, ठीक है, दो हज़ार पाँच, एक साल बाद। अच्छा जी, हेडक्वार्टर इसका कैलिफोर्निया यूएस के अंदर है, सैन ब्रूनो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है याद करना। आ, बनाई किसने थी? चंद चड और जवाद करीम ने, ये याद रखिएगा। ट्विटर जैक डोरसे ने बनाई, कब बनाई? इक्कीस मार्च दो हज़ार छः, इक्कीस मार्च तेईस मार्च से दो दिन पहले, ठीक है। ट्विटर याद रखिएगा, सियासतदान इस्तेमाल करते हैं और सियासी ही तेईस मार्च भी सियासी दिन था एक किस्म का। अच्छा जी, सांस फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएस में बनाई, किसने बनाई? जैक डोर्सी और नोआ ग्लास ने। अच्छा जी, लिंक्डइन रेजन रोजन की है, दो हज़ार तीन पाँच मई को दो हज़ार तीन को मनाई, ठीक है। और देखें जो पाँच मई यकम मई मनाते हैं ना उसकी लेबर डे, तो लेबर डे क्या होते हैं? मजदूर होते हैं, जॉब करने वाले होते हैं। तो लिंक्डइन पे भी ज़्यादातर प्रोफेशनल जॉब रिलेटेड लोग होते हैं, ये याद रखिएगा इस तरह। तो इसके जो फाउंडर हैं वो रेड हॉफमैन है। व्हाट्सएप किसने बनाई? विल कैथर्ट इसके जो हैं ये सीईओ हैं। अभी कुछ दिन पहले ये व्हाट्सएप बंद हुआ था तो यही बंदा ट्विटर श्विटर पे ज़्यादा चल रहा था। तो ये किसने बनाई, कब बनी? दो हज़ार नौ में, ठीक है, जनवरी दो हज़ार नौ में। इसका भी वही फेसबुक वाला ही इसका अड्डा है, हेडक्वार्टर, और इसके जो फाउंडर हैं वो हैं ब्रेन एक्टन और जैन कॉम। नेक्स्ट हमारे पास है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम के हैं केविन सिस्ट्रॉम, इसके याद रखिएगा व्हाट्सएप के एक साल बाद इंस्टाग्राम आई जनवरी दो हज़ार दस के अंदर। ये भी फेसबुक वाला है, फेसबुक वालों के पास इसका हेडक्वार्टर है, तो इसका हेडक्वार्टर भी फेसबुक की तरह है। फाउंडर इसके केन सिस्ट्रॉम है, सीईओ भी इसके अभी यही चल रहे हैं। नेक्स्ट कौन है? अमेजोन। अमेजोन के कौन है? एंडी जेसी, ठीक है, सीईओ हैं। और फाउंडर कौन है? जेफ बेजोस। अब जेफ बेजोस के बारे में आपने सुना भी होगा कि ये जो है वो स्पेस का टूर भी करके आए हैं अपने स्पॉन्सर जहाज़ में। और ये वाशिंगटन यूएस में इनका दफ्तर है। नाइनटीन नाइन्टी फोर में बनी थी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, नाइनटीन नाइन्टी फोर में अमेजोन बनी थी, ठीक है जी। अलीबाबा के जो फाउंडर हैं वो जैक मा हैं और इसका जो है वो जियांग चाइना के अंदर इसका जो है वो हेड ऑफिस है, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में बनी थी। अच्छा, ये कौन सी हैं? अमेजोन और अलीबाबा जो है E commerce websites हैं, याद रखिएगा E commerce website है, एक्सचेंज वहाँ पे करती हैं जी। और E commerce में कौन सी हैं जी? ईबे है, ईबे नाइनटीन नाइन्टी फाइव में आई थी, इसके जो हैं वो पेरी ओमेडार हैं। और ओ एल एक्स जो है वो दो हज़ार छः में फाउंड हुई है और इसके ये फाउंडर्स हैं फैब्रिस ग्रिंडा और एलेक ऑक्जेंट। तो ये थे आज के हमारे टॉपिक। Social media भी कवर किए है, E commerce के भी किए हैं हमने मेजर Websites को, तो ये याद रखिएगा।
आंसर की तरफ आते हैं जी। मैंने अभी बताया था कि कम्युनिकेशन सिस्टम जिसके अंदर एक बिल्डिंग या कुछ कैंपस वगैरह हों, कुछ बिल्डिंग्स हों, तो वो लैन में आता है, लोकल एरिया Network में। नेक्स्ट हमारे पास है जी connection to the internet using line and modem are called dial up. मैंने अभी बताया था कि फ़ोन लाइन से जो चीज़ इस्तेमाल की जाती है उसे डायल अप कहते हैं, ठीक है जी। बी सी से क्या बनता है? ब्लाइंड कार्बन कॉपी, हमने ये भी डिटेल देखी है। डी एस एल से क्या बनता है? डिजिटल सब्सक्राइब लाइन, इसको भी हमने देखा है। फेसबुक कब बनी? 2004 में, यूट्यूब 2005 में। तो ये था आज का टॉपिक, आई होप आपको पसंद आया होगा। चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, मज़ीद तमाम लेक्चर्स आपको मिलेंगे यहाँ पर, और नेक्स्ट लेक्चर होगा इंशाल्लाह यहाँ पर, आपको बहुत आसानी से लेक्चर मिल जाएगा नेक्स्ट। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो को।